हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा dictionary मेथड के बारे में। तो dictionary मेथड जो कि मेथड dictionary की क्लास में डिफाइन है, तो देखते हैं कि करके सारे methods को, किसी भी क्लास के मेथड को देखने के लिए हम dir method function का यूज कर सकते हैं। जैसे हमने पहले भी कितनी बार किया है, एक dictionary बना लीजिए एम्प्टी। तो देखिए यहाँ पर मेरे पास काफ़ी सारे methods हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे copy मेथड के बारे में। देखिए copy मेथड का यूज करते हैं हम लोग copy करने में, dictionary copy करने में। मैं एक dictionary बना लेता हूँ। देखिए मैंने एक छोटी सी dictionary बना ली यहाँ पर। अब एक काम करते हैं, हम लोग डिफरेंस समझते हैं copy करना और पोर्ट को, मतलब इस dictionary को किसी और में पॉइंटर को copy कर देना। देखिए अब यहाँ पर ये दो, दोनों dictionary सेम है। अगर आप सोच रहे हैं कि हमें copy करने का मतलब ये होता है, नहीं, copy करने का मतलब ये नहीं है। अगर देखिए मैं इस पोर्ट टू में कुछ चेंजेस करता हूँ, मान लीजिए पोर्ट टू और पोर्ट वन एक ही है। अब मैं इसमें कुछ चेंजेस कर देता हूँ। पोर्ट वन डॉट, पोर्ट वन में एक की और ऐड कर लेता हूँ, जैसे मैं ऐड करता हूँ ट्वेंटी फाइव। तो पोर्ट वन एंड पोर्ट टू, देखिए दोनों में ही ये चेंज रिफ्लेक्ट हो गया है। इसका मतलब है कि दोनों एक ही थी, बस पॉइंट, पॉइंटर अलग-अलग थे, लेकिन dictionary मेमोरी में सेम थी। अब मैं एक और dictionary बनाता हूँ, port three which is the copy of port one, sorry it's port one. अब मैं पोर्ट वन में कुछ चेंजेस करता हूँ, मतलब एडिशन करता हूँ। मान लीजिए मैं उसमें एक और प्रोटोकॉल, एक और प्रोटोकॉल नंबर ऐड कर लेता हूँ, पोर्ट नंबर ऐड कर लेता हूँ, डीएनएस। अब देखते हैं पोर्ट वन को, देखिए डीएनएस यहाँ पे दिख रहा है आपको। अब पोर्ट टू को भी देख लेते हैं साथ ही साथ, यहाँ पे भी दिख रहा है, ठीक है। अब जो copy थी उसमें, देखिए copy में वो नहीं दिख रहा है, इसका मतलब ये इसकी copy है, ठीक है, ये इसकी copy है, यहाँ पे दिख रहा है, मतलब ये दोनों सेम है। अगर आप आईडी से भी चेक करें, पोर्ट वन is port two, ये दोनों सेम है, पोर्ट वन इज पोर्ट थ्री, देखिए यहाँ पे फॉल्स है। अब एक और एग्जांपल देख लेते हैं फ्रेंड्स। एक नई dictionary बना रहा हूँ, जैसे कंपनी, कंपनी में मैं एक एब्रीविएशन ले लेता हूँ आई। अब आई से स्टार्ट होने वाली कंपनीज यहाँ रख लेता हूँ।
फ्रेंड्स मैंने एक छोटी सी dictionary बनाई है यहाँ पे, एक लिस्ट रखी है यहाँ पे एज अ वैल्यू, यहाँ पे भी एज अ वैल्यू। अब देखते हैं, मैं इसकी copy बना लेता हूँ, C O M P one equal to C O M P dot copy. देखिए दोनों डिफरेंट है, अभी हमने कुछ किया नहीं वैसे इसमें, लेकिन एक वैल्यू को मैं और ऐड कर लेता हूँ सी ओ एम पी में। अब देखिए मैं सी ओ एम पी dictionary में मैं एक नया लेटर ऐड करता हूँ और एक कंपनी ऐड कर लेता हूँ, दैट इज माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट। अब सी ओ एम पी देखते हैं, देखिए यहाँ पर एक dictionary, यहाँ पे एक नई की ऐड हो गई है। और सी एम पी वन को देखते हैं, तो देखिए यहाँ पर नहीं ऐड हुई है, ठीक है, यह तो हम चीज़ पहले देख चुके हैं, लेकिन यहाँ पर आप चीज़ देखिए C O M P one, C M P की जो की है आई स्मॉल में, वो रिप्रेजेंट करती है एक लिस्ट को, company I, I B M and Intel. Consider कीजिए मैं इसमें एक और कंपनी ऐड कर लेता हूँ, क्योंकि ये एक लिस्ट है तो इसमें मैं अपेंड कर लेता हूँ एक और, मैं कर लेता हूँ इन्फोसिस। देखिए यहाँ पर मैंने इन्फोसिस ऐड कर लिया सी ओ एम पी में। अब इसको देखते हैं सी ओ एम पी वन में, देखिए यहाँ पर अब कुछ गड़बड़ हो गई है, यहाँ पर भी इन्फोसिस ऐड हो गई है, मतलब ये तो copy थी लेकिन यहाँ पर भी इन्फोसिस ऐड हो गई है। की ऐड नहीं, पूरा आइटम ऐड नहीं हो रहा, लेकिन किसी की में चेंज कर रहा हूँ, किसी वैल्यू में चेंज कर रहा हूँ, एक स्पेशल वैल्यू में चेंज कर रहा हूँ, मतलब पहले इसमें आई में, तो वहाँ पे चेंजेस आ रहे हैं, वहाँ पर चेंजेस आ रहे हैं। तो इसका मतलब है कि ये पूरी तरह से copy नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक कंसेप्ट आता है deep copy and shallow copy का। डीप copy और shallow copy के बारे में मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, उसमें बताऊंगा कि क्या डिफरेंस है और कैसे आपको डीप copy बनानी है। तो ये एक तरह की shallow copy है, शैलो केवल ऊपर ऊपर से, ऊपर ऊपर से, मतलब कि नया आप आइटम ऐड कर दो तो ठीक है, लेकिन अगर आप किसी लिस्ट के अंदर ऐड करोगे तो वहां पे वो copy नहीं बनती, क्योंकि ये डीप copy नहीं बन रही, सिर्फ shallow copy बन रही है। तो ये था copy. अगला मेथड देखते हैं get. तो फ्रेंड्स get मेथड में क्या होता है, get मेथड में, get मेथड को जाने से पहले पहले कुछ हम इसका सिनेरियो समझते हैं। देखिए अगर हमने पोर्ट वन की dictionary बनाई थी, अगर मैं इसको एक्सेस करता हूँ पोर्ट ट्वेंटी को, वो देखिए मेरे पास एफ टी पी आ गया, और मान लीजिए मैं ट्वेंटी वन डाल देता हूँ, देखिए यहाँ पर एरर है कि एरर है क्योंकि ट्वेंटी वन की एग्जिस्ट ही नहीं करती। तो यहाँ इस केस में अगर ऐसा एरर आ जाए तो पूरा का पूरा प्रोग्राम ही स्टॉप हो जाता है। तो उसको रोकने के लिए हम यूज करते हैं get मेथड। तो यहाँ पर आप दे दीजिए get ट्वेंटी वन। अब देखिए कुछ नहीं आ रहा, अगर आप इसे प्रिंट करेंगे अगर आप इसे प्रिंट करेंगे तो यहाँ पे नन आ जाता है, लेकिन एरर नहीं आया, नन आ गया। आप अपना बाय डिफॉल्ट कोई मैसेज भी टाइप कर सकते हैं, जैसे हेलो और नॉट फाउंड। तो मेरे पास यहाँ पे क्या है, नॉट फाउंड। अगर तो की एग्जिस्ट करती है तब आता है एफटीपी, अगर की एग्जिस्ट नहीं करती तब आता है एफटीपी। एक बार इस कोड को अगर आप चला के देखें कि आप इसे रन कैसे कर सकते हैं, कोई डाउट आ रहा है मन में, तो यहाँ पर आप नोटपैड प्लस प्लस में लिखिए या किसी भी एडिटर में लिखिए और यहाँ पे लिखिए इनपुट की के इक्वल टू इनपुट। अब इस प्रोग्राम को मैं रन कर लेता हूँ। एंटर द की, अब की एंटर करते हैं ट्वेंटी, देखिए इसकी वैल्यू आ गई, उसकी डिस्क्रिप्शन आ गई ट्वेंटी थ्री, फिर डिस्क्रिप्शन आ गई। अब ट्वेंटी वन, देखिए यहाँ पर नोट फाउंड आ गया। देखिए एरर नहीं आया, जस्ट एक मैसेज आ गया। तो ये get मेथड का यूज है और हमेशा इसी मेथड को यूज कीजिए जब भी आपको वैल्यू एक्सेस करनी है बाय यूजिंग की, और कुछ मत यूज कीजिए, इसी को यूज कीजिए। फ्रेंड्स अगला मेथड देखते हैं जो कि get का ही भाई है। यहाँ लिखते हैं set default, set default F A U F A U L T, not found. देखिए नॉट फाउंड आ गया, लेकिन इस साथ साथ देखिए काम तो बिल्कुल वैसे ही कर रहा है get जैसा, लेकिन एक काम एक्स्ट्रा कर रहा है कि यहाँ पर ये ऐड कर देता है की को, की के साथ उसकी वैल्यू को ऐड कर देता है। तो अगली बार जब आप करेंगे इसको setdefault को, तो वहीं से ही वैल्यू उठा के दे देगा। अगर वैल्यू है प्रेजेंट तो ठीक है, जैसे वैल्यू मैं देता हूँ यहाँ पे ट्वेंटी, देखिए वैल्यू प्रेजेंट है तो यहाँ पे वैल्यू आ जाती है, अदरवाइज तो वो इस वैल्यू को बाय डिफॉल्ट वैल्यू को प्रिंट करा देगा और उसको साथ में ऐड भी कर देगा। इसके क्या फायदे हैं, हम इसके बाद फायदे बाद में देखेंगे setdefault dictionary में और कलेक्शन मॉड्यूल में। अब बात करते हैं फ्रेंड्स pop की। अब मान लीजिए मुझे कोई डिवाइस, मुझे कोई पोर्ट इसमें से, इसमें से कोई आइटम डिलीट करना है, तो मैं डेल भी कर देता हूँ, del twenty, and it is working, it is working fine. You can see this one, I am not getting twenty, twenty वाला आइटम मुझे नहीं मिल रहा है। लेकिन कंसीडर कीजिए कि आप को डिलीट भी करना है और साथ साथ उसको रिट्रीव भी करना है, क्या डिलीट हुआ है, क्या डिलीट हुआ है उसको रिट्रीव भी करना है। तो आप क्या कीजिए, पोर्ट ट्वेंटी और यहाँ पर pop लिख दीजिए, pop.
Sorry sorry syntax is port one dot p o p pop and take this one as it is key error. तो देखिए अब ये एग्जिस्ट नहीं करता, इसलिए की एरर आ गया। तो की मस्ट बी एग्जिस्ट। तो देखिए यहाँ पे नॉट फाउंड आ गया क्योंकि 21 में नॉट फाउंड था। अगर मैं यहाँ लिखता हूँ 53, यहाँ पे डीएनएस आ गया। अब देखते हैं पोर्ट वन, देखिए यहाँ पर ना तो 53 है ना 21 है। अब देखिए हुआ क्या, फायदा क्या हुआ, डिलीट में आपको वो डिलीट डिलीटेड आइटम को रिटर्न नहीं कर रहा था, लेकिन यहाँ पे जो आपने डिलीट किया वो वहाँ पे रिटर्न हो गया। तो अगर आपको कहीं पे सेव करना हो, मान लीजिए दोबारा से मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ, ए के अंदर सेव करना हो, क्या डिलीट किया मैंने, मान लीजिए मैं 23 को रखता हूँ, 23, तो ए में आ गया telnet. Okay, telnet, telnet actually so spelling mistake है, it's telnet. Okay friend, I think आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगला मेथड देख लेते हैं साथ साथ, copy get की update. देखिए ये की वैल्यू और आइटम ये थोड़ी लेंथी टॉपिक है, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अभी update देख लेते हैं। देखिए अब मेरे पास पोर्ट dictionary है ये, अगर मान लीजिए मेरे पास एक और dictionary है, अब पोर्ट वन मुझे update करनी है port one with by using port two, तो मैं लिखूँगा update पोर्ट टू। तो देखिए ये वाली dictionary यहाँ पर ऐड हो गई है। लेकिन इसमें हमेशा एक बात का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, अगर मान लीजिए आपके पास कोई dictionary है जिसमें एक वैल्यू यहाँ पर कंसीडर कीजिए, मैं दोबारा से पोर्ट टू ले लेता हूँ जिसमें सिर्फ एक ही वैल्यू रखता हूँ, और यहाँ लेता हूँ डोमेन, यहाँ लेता हूँ कुछ भी एक्स वाई जी, और इस टाइम मैं update, अब इसको update करता हूँ। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पर अगर एग्जिस्टिंग है और डिफरेंट वैल्यू, मतलब कि ये वैल्यू update हो गई है, की एग्जिस्ट करती थी दोनों में सेम, 53 यहाँ भी थी, 53 यहाँ भी है, लेकिन वैल्यू डिफरेंट है, तो लेटेस्ट वाली वैल्यू update हो जाती है। तो ये थे फ्रेंड्स dictionary के कुछ methods, कुछ मेथड रिमेनिंग है जैसे key, value pair and for loop and dictionary comprehension, ये देखेंगे हम अगली वीडियो में। इस वीडियो में केवल इतना है। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड वीडियो को शेयर कीजिए, और ये बहुत सारे डीप कंसेप्ट मैं लाने वाला हूँ। Please stay tuned to our channel. Thank you very much.